दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल फैक्ट एंड फिगर में दोस्तो इस वीडियो में आज हम बात करेंगे एक ऐसे देश के बारे में जहां साथ बच्चे पैदा करने पर मा को मिलता है गोल्ड मेडल तो छे बच्चे पर मिलता है सिल्वर दोस्तो वीडियो पसंद आया तो लाइक करना सब्सक्राइब करना बेल आइकन को भी पुश करना जिससे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेसंस आपको मिलते रहें दोस्तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है, इसलिए प्लीस सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तो आम तोर पर दुनिया में गोल्ड मेडल, खेल, सिक्षा, बिग्यान, समेत, कई छेतरों में दिये जाते हैं लेकिन एक ऐसा भी मुल्क है जहां गोल्ड मेडल जादा बच्चे पैदा करने पर दिया जाता है मद्ध एसियाई देश कजाकिस्तान में साथ या इससे जादा बच्चों की जनम देने पर माँ को गोल्ड मेडल से नवा जाता है सरकार के जनम दर को बढ़ाने के इस अजीवो गरीब कानून की चर्चा दुनिया वर में होती है कजाकिस्तान की सरकार च्छे पैदा करने पर सिल्वर तो साथ या उससे अधिक बच्चा पैदा करने पर माँ को गोल्ड मेडल देती है इसके अलावा उन्हें हीरो मदर्स का टाइटल भी दिया जाता है ये मामला यहीं नहीं रुकता सरकार की तरफ से माओं को एक महीने का पूरक खर्चा भी दिया जाता है कजाकिस्तान में सरकार के जन्मदर को बढ़ाने के इस अजीबो गरीब कानून को लेकर दुनिया वर में चर्चा भी होती रहती है दूसरी और जो महलाएं मेडल नहीं जीत पाती हैं उनके लिए भी सरकार ने बेवस्था की हुई है कजाकिस्तान सरकार के कानून के मताबिक जिन परिवारों में चार बच्चे हैं उन्हें सरकार बच्चों के 21 साल तक हो जाने तक भत्ता मौया कराती है कजागिस्तान में माओं का जादा बच्चा पैदा करने पर सम्मानित किये जाने की परंपरा सोबियत संग के काल से ही चली आ रही है 1944 में मदर हीरोईन के नाम से एक एवार्ड बनाय गया था इसके तहट दस या इससे जादा बच्चों वाली माओं को सम्मानित किया जाता था आलाइक अब इसमें थोड़ा सा बदलाव कर दिया गया है कजागिस्तान सरकार का इरादा जन्मदर को उच्च रखना है देश के स्रम और सामाजिक कारिकरम बिवाग के प्रमुक ने कहा कजागिस्तान सरकार की नीती देश में बच्चे के जन्म को बढ़ावा देती है और हर माँ को अधिक बच्चे पैदा करने के लिए प्रोथसाहित करती है तो दोस्तो ये देश है कजाकिस्तान जिसमें ये अजीवो गरीब कानून बना हुआ है और इस कानून की चर्चा पूरे बिश्व में होती रहती है दोस्तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा धन्यवाद